सभ्यता बहुत ज़रूरी है और आज मैं आपसे बिना डरे बात करने वाली
A few moments later.
चीज़ें ज़्यादा एम्बेरसिंग ना हो जाए, इसलिए बीप लगा दिया। वैसे पार्लियामेंट का मानसून सेशन स्टार्ट होने वाला है और हर चीज़ स्मूथली हो जाए, इसलिए इन कुछ शब्दों को अनपार्लियामेंट्री डिक्लेयर किया गया। मतलब कि कोई भी मिनिस्टर्स इन शब्दों को स्पीच के दौरान नहीं यूज़ कर सकता। अगर करोगे तो आपके अगेंस्ट कानूनी कार्यवाही की जाएगी। पर जहाँ तक मुझे याद है कॉन्स्टिट्यूशन में एमपीज और एमएलए को पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस दिए गए। मतलब इमोशन में बह के अपनी बात रखने के लिए अगर वो अपनी टिप्पणी में कोई भी ऐसी वैसी चीज़ बोल देते हैं तो उन पर कोर्ट केस नहीं किया जा सकता। देखो मिनिस्टर्स को फ्रीडम ऑफ़ स्पीच तो दी गई है, पर वो एक एब्सोल्यूट राइट नहीं है, इसे रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। मेनली पार्लियामेंट की ये एक बुकलेट है, जो बताती है कि कब कोई स्टेटमेंट पार्लियामेंट की मर्यादा के अगेंस्ट जा वैसे ये कोई पहली बार नहीं हुआ, ये जो लिस्ट है, इसमें कंटिन्यूसली एडिशन होते रहते हैं। जैसे इससे पहले इन वर्ड्स को ऐड किया गया था। क्या आपको पता है एक इलिटरेट एमपी को आप अंगूठा छाप नहीं बोल सकते?